Hello my dear friends, welcome to Let's Crack Rajasthan Exams. आप सभी का स्वागत Let's Crack Rajasthan Exams पर। गुड आफ्टरनून, क्या हाल चाल आप सभी लोगों के? जल्दी से जल्दी जुड़ जाएंगे एक बार, उसके बाद आज के इस महत्वपूर्ण सेशन की चर्चा को हम आगे बढ़ाते हैं साथियों। हाँ जी, गुड आफ्टरनून, नमस्कार सभी साथियों का स्वागत एक बार फिर से Let's Crack Rajasthan Exams पर। और सभी साथियों को मैं ये बता देना चाहता हूँ, unacademy लर्निंग ऐप अगर आप लोगों ने मेरे प्यारे साथियों डाउनलोड नहीं किया हुआ है तो इसे डाउनलोड अवश्य कर लीजिएगा। यहाँ पर आप मुझे सर्च कीजिएगा Praveen Kumar के नाम से। जैसे ही आप मुझे सर्च करेंगे मेरा प्रोफाइल मेरे प्यारे साथियों आप लोगों को दिख जाएगा और यहाँ जाके आप मुझे फॉलो कर लेना ताकि जो भी अपना स्पेशल सेशन रहेगा उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सकेगा। स्पेशल सेशन को ज्वाइन करने से पहले अगर आपसे कोड पूछता है तब आप कोड लगा देंगे PRAVEEN11, जिससे आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। टेन परसेंट के डिस्काउंट के साथ साथ ही आपको जितने भी एजुकेटर हैं, जैसे rpsc कैटेगरी में आप Subscription ले रहे हो तो मेरे प्यारे साथियों सभी एजुकेटर की क्लासेस आपको एक सिंगल Subscription में देखने को मिल जाएंगे। हाँ जी, गुड आफ्टरनून, नमस्कार, मैं बिल्कुल बहुत अच्छा हूँ, नमस्कार सभी साथियों का और पुनः स्वागत। तो देखिए आप यहाँ पर unacademy लर्निंग ऐप पर अगर प्लस कैटेगरी में Subscription ले रहे हैं तो टॉप एजुकेटर जो भी इंडिया के इसी एक सिंगल प्लेटफॉर्म पे आपको मिल जाएंगे, अनलिमिटेड एक्सेस मिल जाएगा और साथ ही साथ आपको answer writing session, live test, regular doubt clearing session सब कुछ एक सिंगल Subscription मिलेगा। रेफरल कोड लगा दीजिएगा PRAVEEN11 और आज के आज ही मेरे प्यारे साथियों आप यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं PRAVEEN11 कोड लगा करके। ओके, तो देखिए आपको पता होगा कि तेईस मई तक हमारा ये ऑफर चल रहा है। बारह महीने का अगर आप Subscription ले रहे हैं तो दो महीने का फ्री मिल जाएगा और <clears throat> ट्वेंटी फोर मंथ दो साल का Subscription अगर आप ले रहे हैं तो तीन महीने का Subscription आपको फ्री मिल जाएगा। ठीक है जी। और unacademy पे संडे को शाम को चार बजे स्कॉलरशिप टेस्ट होता है, जहां पर आप मेरा कोड लगा करके एनरोल अपने आप को कर लेना और यहां पर रैंक फर्स्ट को हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप, एक साल का फ्री Subscription, रैंक सेकंड और थर्ड को फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट और रैंक चार से पच्चीस तक पच्चीस परसेंट आपको डिस्काउंट सिक्स मंथ का आपको मिल जाएगा। ओके गाइस, तो सारे एग्जाम की तैयारी यहाँ पर आपको करवाई जाती है। अब देखिएगा जी, हम बात कर रहे थे भारत के ऊपर होने वाले जो अरब इन्वेजन थे, उसके बाद तुर्क आक्रमण जो हुआ उसके बारे में मैंने आपको बताया। और मैंने आपको ये भी कहा था कि मोहम्मद गोरी जो था उसकी बात हम अगर करें तो उसके द्वारा इस गजनवी वंश के अंतिम शासक की हत्या कर दी गई थी और इसके द्वारा गौर साम्राज्य की स्थापना की गई थी। अब इसके द्वारा जो आक्रमण किए गए उसके बारे में हम जानने वाले हैं। हाँ जी नमस्कार, क्लास इसी टाइम नहीं रहेगी। गुड मॉर्निंग, नमस्कार सभी साथियों को। वो डेली अपनी कल शाम को क्लास नहीं हुई थी ना, इसलिए ये लगा दी गई, ठीक है।
अब मैं आपको ये बता देना बता देना चाहता हूं, क्या आपके <clears throat> जो खुसरो मलिक था उसकी हत्या मोहम्मद गोरी ने कर दी थी? जी बिल्कुल, मैंने आपको बताया था कि लाहौर में गजनवी वंश का अंतिम शासक मलिक खुसरो था, उसकी हत्या मोहम्मद गोरी के द्वारा कर दी गई थी। अब इसके द्वारा सबसे पहला आक्रमण जो हुआ वो कहां पर किया गया था? तो 1175 की बात आती है, 1175 ईस्वी के बारे में अगर हम चर्चा करें तो जो मुल्तान वाला रीजन है, उस मुल्तान वाले रीजन पर जो करमाथी मुसलमान शासन कर रहे थे, इस मोहम्मद गोरी के द्वारा अटैक किया गया। तो मैं यहां पर लिख सकता हूं मोहम्मद गोरी का भारत पर प्रथम आक्रमण, गोरी का भारत पर प्रथम आक्रमण अगर आपसे पूछता है तब आप ये नहीं बताएंगे कि सब तराइन में किया था। 1175 1175 ईस्वी में मुल्तान के ऊपर इसके द्वारा अटैक किया गया था। साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं कि गोरी की प्रथम पराजय जो हुई थी भारत में, और प्रथम पराजय गुजरात के हाथों इसको पराजय का सामना करना पड़ा था 1178 1178 ईस्वी में। कब की बात है? 1178 ईस्वी के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं। और 1178 ईस्वी में कहां पर गुजरात के शासक की बात अगर की जाए तो आबू के निकट मेरे प्यारे साथी युद्ध लड़ा गया था। और गुजरात का जो शासक था, इस समय अगर बात की जाए तो मेरे प्यारे साथियों मूलराज नाम का एक शासक था। आबू के निकट युद्ध हुआ जिसमें मोहम्मद गोरी को भारत में प्रथम बार पराजय का सामना करना पड़ा था। अक्सर हम देखते हैं कि तराइन का प्रथम जो हुआ था 1191 1191 ईस्वी में, वो अपने दिमाग में आता है कि यार 1191 ईस्वी में मोहम्मद गोरी की प्रथम हार थी, लेकिन नहीं बचा, ये गुजरात के शासक मूलराज के हाथों मोहम्मद गोरी को पराजय का सामना करना पड़ा था 1178 ईस्वी में। तो मैं यहां पर लिख सकता हूं भारत में प्रथम पराजय जो हुई है, भारत में प्रथम पराजय मोहम्मद गोरी की 1178। याद रख लोगे, कोई दिक्कत समस्या प्रॉब्लम यहां तक नहीं होगी। अब देखिए जी 1191 1191 ईस्वी में तराइन का फर्स्ट बैटल, जिसको हम डिटेल से पढ़ते हैं जब हम बात करते हैं अजमेर के चौहान वंश की। तराइन फर्स्ट अजमेर के शासक के साथ में हुआ है और अजमेर के शासक का नाम मेरे प्यारे साथियों पृथ्वीराज चौहान थर्ड है क्या? जी बिल्कुल, पृथ्वीराज चौहान थर्ड। इधर गजनी का जो शासक है, इस गजनी के शासक की बात अगर की जाएगी तो गजनी के शासक का नाम मोहम्मद गोरी, और मोहम्मद गोरी युद्ध के मैदान में यहां पर घायल हो गया था क्योंकि पृथ्वीराज चौहान के साथ गए।
दिल्ली के गवर्नर गोविंद राज तोमर ने मोहम्मद गोरी को अपने भाले के वार से घायल कर दिया था, जिसके कारण गोरी की सेना युद्ध का मैदान छोड़ करके चली जाती है। अर्थात इस युद्ध में पृथ्वीराज चौहान की क्या होती है? जीत, और मोहम्मद गोरी की ये भारत में दूसरी पराजय हुई है। इससे पहले कब हुई है? 1178 में। किसके हाथों? गुजरात के शासक मूलराज के हाथों। लेकिन मोहम्मद गोरी गजनी जाकर अपनी तैयारियों को पूर्ण करता है, जबकि अजमेर शासक पृथ्वीराज चौहान थर्ड ने यह नहीं सोचा था कि मोहम्मद गोरी वापस आएगा। हाँ जी, नमस्कार सभी साथियों को। चलेगा, सेशन को शेयर जरूर कर देंगे सभी के सभी साथी, सेशन को शेयर कर देंगे। रे ऐसे कैसे मामला सेट होगा, आज इस टाइम क्लास लगा दी इसलिए नहीं आए क्या? तो ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में, 1192 में हम बात अगर करें तो क्या तराइन का सेकंड हुआ था क्या? जी बिल्कुल, तराइन के सेकंड बैटल की बात आती है। और इधर तो मैं लिख देता हूं पृथ्वीराज चौहान, वहां के शासक पृथ्वीराज चौहान थे जी आपके अजमेर से। और इधर हम बात करेंगे मोहम्मद गोरी जो कहाँ से आया था? गजनी से आया था। और मोहम्मद गोरी के द्वारा पृथ्वीराज चौहान की जो सेना विश्राम कर रही थी, अचानक उसके ऊपर सुबह आक्रमण कर दिया गया, जिसके कारण पृथ्वीराज चौहान की जीत हो गई और मोहम्मद गोरी के अंडर में दिल्ली और अजमेर वाला क्षेत्र आ गया था। अब इसी मोहम्मद गोरी की बात अगर की जाए तो क्या मोहम्मद गोरी ने दिल्ली और अजमेर वाला जो रीजन है उसका गवर्नर अपने गुलाम को नियुक्त किया था क्या? जी बिल्कुल मेरे प्यारे साथियों, आपने कुतुबुद्दीन ऐबक का नाम सुना होगा। तो भारत में जीते गए, भारत में गोरी द्वारा, भारत में गोरी द्वारा जीते गए क्षेत्रों का गवर्नर, क्षेत्रों का गवर्नर किसको नियुक्त किया है? कुतुबुद्दीन ऐबक। क्या नाम बताया मैंने? कुतुबुद्दीन ऐबक को। और इधर गोरी की 1206 में क्या हो जाती है? 1206 ईस्वी में मृत्यु हो गई। तो इसी मोहम्मद गोरी के गुलाम कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा मेरे प्यारे साथियों गुलाम वंश की शुरुआत की जाती है। अर्थात मैं यूं कह दूं दिल्ली सल्तनत की शुरुआत इसके द्वारा की जाती है। इस प्रकार मेरे प्यारे साथियों, मेरे प्यारे लाडलो, भारत में गुलाम वंश की स्थापना के साथ में ही दिल्ली सल्तनत की शुरुआत हमें देखने को मिलती है। मैं इस गोरी के दो आपको दरबारी विद्वान मैं बता दूं, अगर गोरी के बारे में बात कर रहे हैं।
तो एक दो दरबारी विद्वान का नाम आप लोग याद रख लीजिएगा। जैसे एक तो आता है मेरे प्यारे साथियों आपके फखरुद्दीन गाजी, और दूसरी की बात हम अगर करेंगे मेरे प्यारे साथियों इसका नाम आता है निजामी उरुजी। गुरुजी नहीं है, उरुजी है, ठीक है ना। ये दोनों दरबारी थे किसके? मोहम्मद गोरी के। लेकिन हमें शुरुआत करनी थी दिल्ली सल्तनत की, तो कुतुबुद्दीन ऐबक यहाँ पर किस प्रकार आया ये सब हमने इसके माध्यम से जानकारी प्राप्त की कि तराइन के द्वितीय विश्व युद्ध के, तराइन के दूसरे युद्ध के बाद पृथ्वीराज चौहान को मोहम्मद गोरी ने पराजित कर दिया था और दिल्ली और अजमेर वाले रीजन में अपने गुलाम कुतुबुद्दीन ऐबक को ये अपॉइंट करके वापस चला जाता है। और 1206 ईस्वी में फिर मोहम्मद गोरी की क्या हो जाती है? मृत्यु हो जाती है। ऐसा भी कहा जाता है कि नमाज पढ़ रहा था ये सिंधु नदी के तट पर, वहां पर आपके दैमक नामक जो स्थान आता है, हिंदू खोकर जो विद्रोही थे और सिया विद्रोही थे, उनके द्वारा इसकी मोहम्मद गोरी की हत्या कर दी गई थी। यहां तक मामला सेट हो गया होगा, कोई दिक्कत समस्या प्रॉब्लम आप लोगों को नहीं होगी। शुरुआत करने जा रहा हूं दिल्ली सल्तनत की, और इस दिल्ली सल्तनत की बात अगर की जाए तो इसका समय जो है यह आपको पता है 1206 से स्टार्ट हुआ है। 1206 से लेकर 1526 ईस्वी तक दिल्ली सल्तनत पर आपके पांच वंशों का शासन रहा। जैसे कौन कौन से वंश हैं ये? सबसे पहला वंश आता है मेरे प्यारे साथियों गुलाम वंश, और गुलाम वंश का समय आपको पता ही होगा 1206 से लेकर 1290 ईस्वी तक गुलाम वंश के द्वारा शासन किया गया। और इसका संस्थापक जो था उसका नाम क्या है? कुतुबुद्दीन ऐबक। गुलाम वंश के बाद में जो वंश आया उसका नाम है जी आपके खिलजी वंश, और खिलजी वंश का समय है 1290 ईस्वी से लेकर के 1320 ईस्वी तक। और खिलजी वंश का संस्थापक जो था उसका नाम लाडलो था जलालुद्दीन खिलजी, जेके जिसको मैं लिखता हूं। और इसी जेके का जलालुद्दीन खिलजी का भतीजा अलाउद्दीन खिलजी। खिलजी वंश के बाद में नंबर तीन पे आता है तुगलक। गुल खिला तू शायद लोदी मिले, ये ट्रिक भी है, इसके लिए आप आसानी से इसको याद रख सकते हो। 1320 से लेकर 1414 ईस्वी तक यहाँ पर शासन तुगलक वंश के द्वारा किया गया और तुगलक वंश का संस्थापक जो था उसका नाम था जी गयासुद्दीन तुगलक। क्या नाम है? गयासुद्दीन तुगलक। नंबर चार पे जो डायनेस्टी आती है सैयद वंश, और सैयद वंश की बात अगर की जाएगी तो 1414 1414 ईस्वी से लेकर के चौदह सौ इक्यावन ईस्वी तक सैयद डायनेस्टी का शासन रहा और इसका संस्थापक जो है इसका नाम आता है साथियों आपके खिजर खां।
और अंतिम वंश जो है, इस वंश का नाम है लोधी वंश। और लोधी वंश का समय 1451 चौदह सौ इक्यावन ईस्वी से लेकर के 1526 ईस्वी तक। और संस्थापक कौन आ जाएगा जी? ये आ जाएगा आपके बहलोल लोधी, अर्थात दिल्ली में अफगानी साम्राज्य का संस्थापक बहलोल लोधी। ये पांच वंश हमें मेरे प्यारे साथियों यहां पर कवर करने हैं। सबसे पहले जो शुरुआत में करने जा रहा हूं, ये हम शुरुआत मेरे प्यारे साथियों करेंगे गुलाम वंश से। कौन से वंश से शुरुआत की जाएगी? Slave Dynasty या फिर गुलाम वंश। और गुलाम वंश जो है जिसका समय है मेरे प्यारे साथियों आपके 1206 से लेकर के 1290 ईस्वी तक। संस्थापक कौन है? यह आपको पता ही है, कुतुबुद्दीन ऐबक। और इस ऐबक का समय आता है जी 1206 से लेकर 1210 ईस्वी तक इसके द्वारा यहाँ पर शासन किया गया था। मामला अगर सेट हो रहा है तो जल्दी से बताइए देखें। अरे क्लियर हो रहा है क्या? फटाक से बताओ देखें। अरे बोलो तो सही, मामला यहां तक क्लियर है? हाँ या ना, कुछ तो रिप्लाई करो। अब देखिए कुतुबुद्दीन ऐबक जो है यह मूल रूप से यह गोरी का गुलाम था, गोरी का गुलाम था तथा मूल रूप से तथा मूल रूप से तुर्क था। तुर्क का मतलब क्या है कि यह आपके तुर्किस्तान जो था इसके माता पिता तुर्किस्तान से बिलोंग किया करते थे, इसीलिए ये भी आपका तुर्की से ही बिलोंग करता था और ये इसीलिए इनको कह दिया जाता है तुर्क। ठीक है, किसका गुलाम था ये? मोहम्मद गोरी का गुलाम था, आपको पता ही है। अब देखिएगा तुर्की भाषा की बात मगर करेंगे, तुर्की भाषा में आपके ऐबक का अर्थ जो है उसका क्या मतलब होता है, मीनिंग क्या होता है? इसका मीनिंग होता है साहब आपके चंद्रमा का स्वामी। किसका स्वामी? चंद्रमा का स्वामी। कौन सी भाषा में? तुर्की भाषा में ऐबक का अर्थ मैंने आपको ये बताया है कि साहब चंद्रमा का स्वामी ये आपके हुआ करता था। और 1206 में जैसे ही मोहम्मद गोरी की मृत्यु हुई, जो लाहौर के सरदार थे, लाहौर की जो जनता थी, उनके द्वारा ऐबक को इनवाइट किया गया और ऐबक ने वहां पर जाकर लाहौर को अपनी राजधानी बनाया और लाहौर को राजधानी बना करके इसने दिल्ली सल्तनत और गुलाम वंश की स्थापना कर दी। तो मैं यहां पर लिख सकता हूं 1206 ईस्वी में।
बारह सौ छह ईस्वी में गोरी की मृत्यु के बाद, किसकी मृत्यु के बाद? गोरी की मृत्यु के बाद इसने लाहौर को अपनी राजधानी बनाया, लाहौर को अपनी राजधानी बनाया तथा तथा गुलाम वंश की स्थापना कर दी, गुलाम वंश की स्थापना की। और आपको ये भी पता होगा कि गुलाम वंश की स्थापना के साथ ही, गुलाम वंश की स्थापना के साथ ही इसे दिल्ली सल्तनत का, इसे दिल्ली सल्तनत का संस्थापक माना जाता है, दिल्ली सल्तनत का संस्थापक माना जाता है। किसको माना जाता है साथियों? कुतुबुद्दीन ऐबक, क्योंकि गुलाम वंश की स्थापना के साथ में ही दिल्ली सल्तनत की शुरुआत हुई है। लेकिन ऐबक ने अपनी कैपिटल जो थी, अपनी राजधानी जो थी, वो मेरे प्यारे साथियों कहाँ पर बनाई थी? इसकी राजधानी मेरे प्यारे लाडलो आपके लाहौर थी। पीडीएफ कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी जी, अपलोड करवा दूंगा राज सेन राज विष्णु जी तुरंत क्लास के तुरंत बाद में, ठीक है। अब देखिएगा, मैं ये कह रहा हूं कि दिल्ली सल्तनत की शुरुआत जो है यह इस गुलाम वंश की स्थापना के साथ में हुई है। तो गुलाम वंश और साथ ही साथ आपके दिल्ली सल्तनत दोनों का संस्थापक कौन आ गया? कुतुबुद्दीन ऐबक। तो स्वयं गुलाम था किसका? मोहम्मद गोरी का। क्लियर है क्या? अब देखिएगा आगे बढ़ता हूं मैं। यह मोहम्मद गोरी का गुलाम था और इसके द्वारा सुल्तान की उपाधि नहीं धारण की गई थी। इसने सुल्तान का टाइटल नहीं धारण किया, बल्कि स्वयं को नायब और सिपाह सालार की उपाधि से ही अपने आप को संतुष्ट रखा। किसने जी? मैं ऐबक के बारे में बात कर रहा हूं। तो देखिएगा ऐबक के बारे में अगर बात की जाएगी साथियों, मैंने क्या कहा है? सुल्तान की उपाधि धारण नहीं की, सुल्तान की उपाधि धारण नहीं की, बल्कि अपने को, बल्कि अपने को नायब, बल्कि अपने को नायब व सिपाह सालार की उपाधि से ही संतुष्ट रखा। सिपाह सालार की उपाधि से ही संतुष्ट इसने अपने आप को रखा, ठीक है, क्योंकि यह पहले गुलाम था, अब शासक बन गया है। लेकिन फिर भी इसने मेरे प्यारे साथियों आपके यहाँ पर जो है इसने सुल्तान का टाइटल धारण नहीं किया है। अब देखिए मेरे प्यारे साथियों, ना ही इसने अपने नाम के किसी प्रकार के कोई सिक्के चलाए।
और जो शासक आपके इस्लाम में, इस्लाम जो आपके मुसलमान शासक जो हुआ करते थे वो अपने नाम का खुतबा भी पढ़ाया करते थे, लेकिन इसने भी, इसने ऐसा भी नहीं किया। मैं यहाँ पर लिख सकता हूं, इसने अपने नाम से, अपने नाम से ना तो सिक्के जारी किए, ना तो सिक्के जारी किए और ना ही, और ना ही अपने नाम का खुतबा पढ़ाया, अपने नाम का खुतबा पढ़ाया, क्योंकि ये तो बेचारा स्वयं ही सिपाह सालार और नायक का टाइटल, नायब का टाइटल लेके शासक बन गया, इसने सुल्तान का टाइटल धारण नहीं किया है। आगे बढ़ते हैं ऐबक के बारे में और जो इम्पोर्टेंट बातें आपसे पूछी जा सकती हैं उनके बारे में अगर चर्चा की जाए तो मेरे प्यारे साथियों, यह पहले तो गुलाम था लेकिन अब शासक बन चुका था। तो इसके दरबार में, इसके कोर्ट में जब भी कोई मदद के लिए आता था तो ये लाखों में दान दिया करता था। लाखों में दान देने का मतलब यह है कि उदार प्रवृत्ति का था, अर्थात मैं यूं कह दूं दानी प्रवृत्ति का था। इसी, इसी दानशीलता के कारण इसे लाख बख्श कहा गया है। क्या कहा गया है? मैं यहां पर लिख सकता हूं दानशीलता के कारण। किसके कारण? दानशीलता के कारण इसे क्या कहा गया? लाख बख्श कहा गया है। किसको कहा गया है? यह मेरे प्यारे साथियों कुतुबुद्दीन ऐबक को। साथ ही साथ इसे मेरे प्यारे साथियों कुरान खां भी कहा जाता है। कुरान खां भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? इसके पीछे रीजन क्या है? इसके पीछे रीजन ये है मेरे प्यारे लाडलो कि कुरान की आयतें जो थी, कुरान की आयतें याद होने के कारण और इनको यह अच्छे स्वर में मेरे प्यारे साथियों गाया करता था, इसीलिए इसे कुरान खां का टाइटल भी दिया गया। और दूसरी टाइटल की बात अगर की जाए, दूसरी उपाधि की बात अगर की जाएगी तो आप याद रखेंगे इसे लाख बख्श भी कहा जाता है। इसे कहते हैं यह मेरे प्यारे साथियों कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में। राजेंद्र सर क्यों नहीं आते? राजेंद्र सर तबीयत अब आपको पता होगा ठीक नहीं थी, लेकिन अब उनकी तबीयत ठीक है और एक दो दिन में वो आपके यहाँ पर उपस्थित हो जाएंगे, ठीक है। सर ऐबक ने गयासुद्दीन गोरी से पत्र लिखकर दासता से मुक्ति मांगी थी ना? जी बिल्कुल। 1208 ईस्वी की बात अगर की जाए, जो आपके गयासुद्दीन गोरी जो मोहम्मद गोरी का भाई था उसको पत्र इसके द्वारा लिखा गया था। अभी मैं हर्ष जैन ये बात आपको बताने वाला हूँ। 1208 ईस्वी की बात आती है, दासता से इसको मुक्ति मिली, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पर डायरेक्ट लिख सकता हूँ, ये 1208 ईस्वी में, 1208 ईस्वी में गयासुद्दीन गोरी ने, गयासुद्दीन गोरी ये कौन है? मोहम्मद गोरी का ही भाई था। गयासुद्दीन गोरी ने इसे, इसे मतलब ऐबक को, तो ऐबक की लिख देता हूं डायरेक्ट, ये लीजिएगा। 1208 ईस्वी में गयासुद्दीन गोरी ने ऐबक को दासता से मुक्त कर दिया था। ऐबक को दासता से मुक्त किया, क्योंकि जिस भी डायनेस्टी से आप जुड़े हुए हो वही डायनेस्टी मुक्त कर सकती थी। मुक्त किया किसने किया? गयासुद्दीन गोरी ने, जो किसका भाई था? मोहम्मद गोरी का। चलिएगा जी आगे बढ़ते हैं, बात को आगे बढ़ाते हैं। ऐबक की बात हम अगर करें तो क्या ऐबक ने जब यह दिल्ली थी, आपको पता होगा कुतुब मीनार पांच मंजिला एक, आपके पिलर बना हुआ है और इसकी नींव तो इस कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा रखी गई थी, लेकिन इसका निर्माण बाद में करवाया गया था इल्तुतमिश के द्वारा। और साथ ही साथ इसकी पांचवी मंजिल जो आती है उसकी बात हम अगर करें तो पांचवी मंजिल का निर्माण फिरोज तुगलक के द्वारा करवाया गया था। तो साथियों मैंने आपको ये कहा है, दिल्ली में सूफी संत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के सम्मान में कुतुब मीनार की नींव ऐबक के द्वारा रखी गई थी। साथ ही साथ इसी ऐबक ने अजमेर की बात हम अगर करें, ऐबक ने मेरे प्यारे साथियों अजमेर में संस्कृत पाठशाला थी एक, उसको तुड़वा दिया था। और ये संस्कृत पाठशाला जो है ये किसने बनाई थी? यह विग्रहराज चतुर्थ जो अजमेर के शासक थे उनके द्वारा बनवाई गई थी। संस्कृत पाठशाला को तोड़वाकर, संस्कृत पाठशाला को तोड़वाकर ढाई दिन के झोंपड़े का निर्माण करवाया। ढाई दिन के झोंपड़े का निर्माण मेरे प्यारे साथियों करवाया गया था। किसके द्वारा करवाया गया ये भी मैंने आपको बताया है, कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा ही मेरे प्यारे साथियों निर्माण करवाया गया था। तो ये सारी बातें हमने चर्चा प्रारंभ की है गुलाम वंश के संस्थापक कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में। मैंने ये कहा ये गोरी का गुलाम था और मूल रूप से ये तुर्की तुर्क था, क्योंकि इसके माता-पिता तुर्किस्तान से बिलोंग किया करते थे। तुर्की भाषा में इसका अर्थ मैंने बताया चंद्रमा का स्वामी इसको कहा जाता है। जैसे ही 1206 ईस्वी में मोहम्मद गोरी की मृत्यु हो जाती है, ये आपके कुतुबुद्दीन ऐबक लाहौर चला गया और लाहौर को ही इसने अपनी कैपिटल बनाया और गुलाम वंश की स्थापना हो गई। गुलाम वंश की स्थापना के साथ में ही आपको पता है सल्तनत की स्थापना होती है, दिल्ली सल्तनत की। इसने ऐबक की उपा ऐबक ने सुल्तान की उपाधि धारण नहीं की, बल्कि नायब और सिपाह सालार की उपाधि से ही मेरे प्यारे साथियों अपने आप को संतुष्ट रखा।
और ना ही इसने अपने नाम का कोई खुतबा पढ़ा है और ना ही इसने अपने नाम के कोई सिक्के जारी किए। हालांकि यह दानी प्रवृत्ति का था, जिसके कारण इसे लाख बख्श कहा गया। और कुरान खां, मैंने आपको बताया, कुरान की आयतों को यह अत्यंत सुरीली आवाज में मेरे प्यारे साथियों गाया करता था, इसीलिए आपके इसे कुरान खां का टाइटल मिला। 1208 ईस्वी में गयासुद्दीन गोरी, जो मोहम्मद गोरी का भाई था, इसने इसको दासता से मुक्त कर दिया, क्योंकि इसने पत्र लिख करके अपने आप को मुक्ति करने के लिए लिखा था और उसे मुक्त कर दिया जाता है। ठीक है ना जी। एंशिएंट हिस्ट्री करवाएंगे जी, बिल्कुल ठीक है हर्ष जैन जी। इसी प्रकार ऐबक ने दिल्ली में सूफी संत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के सम्मान में कुतुब मीनार की नींव इसने रखी थी। अजमेर में संस्कृत पाठशाला का निर्माण इसने करवाया, जिसे तुड़वा करके आपके नहीं, संस्कृत पाठशाला जो विग्रहराज चतुर्थ ने बनाई थी उसे तुड़वा करके इसने ढाई दिन के झोंपड़े में मेरे प्यारे साथियों बदल दिया। तो ये मेरे प्यारे लाडलो, आज हमने दिल्ली सल्तनत में गुलाम वंश की शुरुआत की है। उम्मीद करूंगा कि जो कुछ भी मैंने आपको मोहम्मद गोरी के द्वारा आक्रमण किए गए या फिर कुतुबुद्दीन ऐबक से रिलेटेड जो चर्चाएं हमने की है, आपको अच्छे तरीके से सेट हुई होंगी। अपना अगला सेशन मेरे प्यारे साथियों इवनिंग में रहने वाला है। तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिएगा, मस्त रहेगा, बिंदास रहेगा, जोरदार रहेगा। अगर आप rpsc कैटेगरी में Subscription लेना चाह रहे हैं तो मेरे प्यारे साथियों आज के आज ही ज्वाइन कर लेना। 23 तारीख तक ऑफर है, 12 महीने वाले के साथ में 2 महीने का फ्री है, 24 मंथ के साथ में मेरे प्यारे साथियों आपके 3 महीने का Subscription फ्री है। अपना कोड लगा दीजिएगा जो यहाँ पर लिखा हुआ है, छाप रखा PRAVEEN11, अप्लाई कर दीजिएगा, जिससे फीस में 10% का डिस्काउंट मेरे प्यारे साथियों आप लोगों को। साथ ही साथ unacademy लर्निंग ऐप पर आप मुझे फॉलो अवश्य कर लेना Praveen Kumar के नाम से सर्च करके। किसी भी कैटेगरी में कोई भी Subscription अगर आप लेना चाह रहे हैं तो कोड अपना PRAVEEN11 ही रहेगा। ओके गाइस, तो ये था आज का महत्वपूर्ण सेशन। लाइक जरूर कर देंगे, शेयर कर देंगे और चैनल पर नए हो अभी तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है वो भी कर लीजिएगा। बाकी की चर्चा, बाकी की बात अगले सेशन में करेंगे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।